ये वाला जो पार्ट मैं आज डिस्कस करने वाला हूँ, ये वाला पार्ट ना तो आपको NCERT में मिलेगा, और अगर आप किसी और बुक में ढूंढने भी जाएंगे तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा टाइम एंड एनर्जी को वेस्ट करना पड़ेगा, राइट। लेकिन ये वाला पार्ट NCERT में है नहीं, इसी फिर भी मैं करा रहा हूँ, तो आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आएगा कि ये करने की क्या जरूरत है, राइट। तो क्या है, देखो कि आप सिर्फ और सिर्फ NEET का एग्जाम तो देने वाले नहीं हो, उसके साथ साथ और भी ज़्यादा एग्जाम दोगे, राइट। जैसे कि आप एम्स का भी पेपर दोगे, तो एम्स के पेपर में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पिछले प्रीवियस ईयर्स के अगर पेपर उठा के आप देखोगे तो आज जो मैं पढ़ाने वाला हूँ उसमें एम्स से क्वेश्चन पूछा गया है, राइट। इसी वजह से आज का लेक्चर को NCERT में तो नहीं है, लेकिन फिर भी आज के लेक्चर को बहुत अच्छे से आप कॉपी में नोट डाउन कीजिएगा, right. Hello students, welcome back again. Last video में हम लोगों ने डिस्कस किया था किंगडम, मतलब स्टार्ट किया था किंगडम मोनेरा, राइट। और हम लोगों ने क्या डिस्कस किया था, उसका जो जनरल फीचर्स है उसको डिस्कस किया था। उसके हमने देखा था कि बैक्टीरिया को कैसे हम लोग अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं on the basis of their shape, on the basis of their respiration, on the basis of their presence of flagella, right. ये सारी चीज़ों चीज़ों को हमने देखा था लास्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, सिर्फ और सिर्फ मोनेरा किंगडम के जो बैक्टीरिया है उनको क्या करेंगे, उनके जो न्यूट्रिशन है सिर्फ उसी को डिस्कस करेंगे। ये वाला जो पार्ट मैं आज डिस्कस करने वाला हूँ, ये वाला पार्ट ना तो आपको NCERT में मिलेगा, और अगर आप किसी और बुक में ढूंढने भी जाएंगे तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा टाइम एंड एनर्जी को वेस्ट करना पड़ेगा, राइट। लेकिन ये वाला पार्ट NCERT में है नहीं, इसी फिर भी मैं करा रहा हूँ, तो आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आएगा कि ये करने की क्या ज़रूरत है, राइट। तो क्या है, देखो कि आप सिर्फ और सिर्फ NEET का एग्जाम तो देने वाले नहीं हो, उसके साथ साथ और भी ज़्यादा एग्जाम दोगे, राइट। जैसे कि आप एम्स का भी पेपर दोगे, तो एम्स के पेपर में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पिछले प्रीवियस ईयर्स के अगर पेपर उठा के आप देखोगे तो आज जो मैं पढ़ाने वाला हूँ उसमें एम्स से क्वेश्चन पूछा गया है, राइट। इसी वजह से आज का लेक्चर को NCERT में तो नहीं है, लेकिन फिर भी आज के लेक्चर को बहुत अच्छे से आप कॉपी में नोट डाउन कीजिएगा, राइट। तो आज क्या डिस्कस करेंगे, आज हम लोग डिस्कस करेंगे न्यूट्रिशन इन बैक्टीरिया। क्या डिस्कस करेंगे, न्यूट्रिशन इन बैक्टीरिया, राइट। क्या डिस्कस करेंगे, nutrition in bacteria, right. Nutrition in bacteria. पहले क्या करते हैं हम लोग, पहले एक फ्लो चार्ट बना लेते हैं, राइट। एक फ्लो चार्ट बना लेंगे, उसके बाद हम लोग अलग-अलग चीज को एक एक करके पकड़ के डिस्कस करेंगे, ठीक है। पहले एक, एक फ्लो चार्ट बना। अगर हम बात करते हैं बैक्टीरिया के न्यूट्रिशन की, तो इसके न्यूट्रिशन को हम लोग दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, राइट। क्या दो पार्ट में हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको डिवाइड कर सकते हैं। एक साइड आपका आ जाएगा फोटो ऑटोट्रोफिक बैक्टीरिया, क्या आ जाएगा आपका ऑटोट्रोफिक और एक साइड आपका क्या आ जाएगा, एक साइड आपका आ जाएगा हेटेरोट्रॉफिक, हेटेरोट्रॉफिक, राइट। अगर हम ऑटोट्रॉफिक को फर्दर डिवाइड करेंगे तो इसको हम दो और कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, राइट। क्या क्या हो जाएगा वो, राइट, क्या क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा आपका फोटोसिंथेटिक, क्या हो जाएगा आपका फोटोसिंथेटिक। पहले एक फ्लो चार्ट बना लेंगे, उसके बाद हर एक चीज को हम लोग डिकोड करेंगे, डोंट वरी अबाउट इट, ठीक है। फोटोसिंथेटिक और दूसरा क्या हो जाएगा, दूसरा आपका हो जाएगा केमोसिंथेटिक, क्या हो जाएगा कीमोसिंथेटिक। और अगर हम लोग हेटेरोट्रॉफ को डिवाइड करेंगे, हेटेरोट्रॉफिक को, तो और तीन कैटेगरी में हम लोग डिवाइड कर सकते हैं, राइट। और तीन कैटेगरी में डिवाइड करेंगे। एक आपका हो जाएगा क्या, एक आपका हो जाएगा सैप्रोफाइटिक, सैप्रोफाइटिक, और एक क्या हो जाएगा, और एक हो जाएगा आपका सिम्बायोटिक, क्या हो जाएगा सिम्बायोटिक, और एक हो जाएगा आपका क्या, पैरासिटिक, पैरासिटिक। क्लियर है यहां तक? ऑटोट्रॉफ और हेटेरोट्रॉफ को डिवाइड किया फर्दर हमने, ऑटोट्रॉफ को डिवाइड किया किसमें, फोटोसिंथेटिक और कीमोसिंथेटिक में, और हेटेरोट्रॉफिक को हमने किसमें डिवाइड किया, सैप्रोफाइटिक में और सिम्बायोटिक में और पैरासिटिक में, राइट। अगर हम लोग फोटोसिंथेटिक को फर्दर डिवाइड करेंगे तो फोटोसिंथेटिक को हम लोग और दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, राइट। फोटोसिंथेटिक को हम लोग और दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। एक साइड आपका आ जाएगा सल्फर बैक्टीरिया, सल्फर बैक्टीरिया, और एक साइड आपका आ जाएगा नॉन सल्फर बैक्टीरिया। क्या आ जाएगा आपका, नॉन सल्फर बैक्टीरिया। एक साइड आपका आ जाएगा सल्फर बैक्टीरिया और एक साइड आपका आ जाएगा नॉन सल्फर बैक्टीरिया। अगर सल्फर बैक्टीरिया को डिवाइड करेंगे तो और दो कैटेगरी में हम लोग डिवाइड कर सकते हैं। क्या हो गया, और दो कैटेगरी में हम लोग डिवाइड कर सकते हैं। एक साइड आएगा, आगा, आएगा आपका purple sulphur bacteria, purple sulphur, purple sulphur bacteria, और एक साइड आपका आएगा green sulphur bacteria, green sulphur green sulphur bacteria. और हम लोग अगर नॉन सल्फर बैक्टीरिया को डिवाइड करेंगे तो और दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं क्या? एक होगा आपका purple, purple non sulphur, purple non sulphur bacteria, और दूसरा क्या हो जाएगा, green, green non sulphur bacteria, green non sulphur bacteria. Clear है? तो पहले हमने क्या देखा, पहले हमने देखा कि ऑटोट्रॉफिक हो गया और दूसरा क्या हो गया, दूसरा हो गया आपका हेटेरोट्रॉफिक। फिर ऑटोट्रॉफिक को हमने और दो कैटेगरी में डिवाइड कर दिया। वन ए में रखा हमने क्या, फोटोसिंथेटिक, और वन बी में हमने क्या रखा, कीमोसिंथेटिक। और हेटेरोट्रॉफिक को और तीन कैटेगरी में डिवाइड किया। टू ए में हमने क्या रखा, टू ए में हमने रखा सैप्रोफाइटिक, टू बी में हमने क्या रखा, सिम्बायोटिक, और टू सी में हमने क्या रखा, पैरासिटिक। फिर वन ए मतलब फोटोसिंथेटिक को और दो कैटेगरी में डिवाइड किया, राइट। ये क्या हो गया, वन ए स्मॉल ए, और ये क्या हो गया, one B small B, simple. तो वन ए स्मॉल ए में किसके रखा, सल्फर बैक्टीरिया, और वन बी स्मॉल बी में हमने क्या रखा, नॉन सल्फर बैक्टीरिया। क्लियर है? फिर हमने सल्फर बैक्टीरिया को और दो कैटेगरी में डिवाइड किया, राइट। क्या डिवाइड किया उसमें, एक है पर्पल सल्फर बैक्टीरिया, दूसरा है ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया। और नॉन सल्फर बैक्टीरिया को हमने किसमें डिवाइड किया, एक है पर्पल नॉन सल्फर बैक्टीरिया और दूसरा क्या है, दूसरा है आपका ग्रीन नॉन सल्फर बैक्टीरिया। इस चार्ट को पहले बना लीजिए क्योंकि इस चार्ट आपके दिमाग में रहेगा, राइट। तो चार्ट देख के ही बहुत सारी चीजें आपको याद आ जाएगी। ये जो पढ़ा रहा हूँ ना मैं आज, ये आपके NCERT में है नहीं, राइट। ना तो NCERT में है, अगर किसी बुक में ढूँढने जाएँगे तो बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि इसको अच्छे से नोट डाउन कीजिए क्योंकि यहाँ से एम्स में क्वेश्चन पूछा जाता है। अगर प्रीवियस ईयर्स का पेपर उठा के आप देखेंगे तो एम्स में यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है, राइट। तो क्लियर है यहाँ तक। अब हम लोग क्या करेंगे, एक के बाद एक हम लोग हर एक चीज को अच्छे से डिस्कस करेंगे, राइट। तो इसको मैं मिटा देता हूँ। जैसे जैसे मैं बोर्ड वर्क कर रहा हूँ वैसे वैसे आप भी मेरे साथ बोर्ड वर्क करते रहिए, राइट।
बहुत बढ़िया, ठीक है। तो अब क्या होगा, अब हम लोग पहला हेडिंग डालेंगे क्या, ऑटोट्रोफिक बैक्टीरिया, पॉइंट वन। क्या डिस्कस किया था हमने वन में, ऑटोट्रोफिक बैक्टीरिया, ऑटोट्रोफिक। तो अगर ऑटोट्रोफिक बैक्टीरिया की बात हो रही है तो बहुत बैक्टीरिया में बहुत कम बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो ऑटोट्रोफिक होते हैं। Most of the them are heterotroph, most of them are heterotroph. तो क्या हो जाएगा, फर्स्ट पॉइंट क्या हो जाएगा, फर्स्ट पॉइंट हो जाएगा आपका very few, very few are autotrophic, autotrophic. और दूसरा पॉइंट क्या हो जाएगा, they are, they are capable of, they are capable of synthesizing, synthesizing, they are capable of synthesizing their own food, their own food. मतलब वो क्या कर सकते हैं, अपना खुद का खाना बना सकते हैं, राइट। ये दो पॉइंट आ गया। अब ऑटोट्रॉफ के अंदर हमने क्या डिस्कस किया था, ऑटोट्रॉफ के अंदर हमने डिस्कस किया था, फर्स्ट क्या था, वन ए में फोटोसिंथेटिक, राइट, क्या हो जाएगा वन ए, क्या आ जाएगा वन ए में photosynthetic autotroph, photosynthetic autotroph, photosynthetic autotroph. So इसमें क्या है, इसमें बेसिकली फोटोसिंथेटिक क्यों है ये, बिकॉज इसमें बैक्टीरियोक्लोरोफिल, राइट, जैसे प्लांट में क्या है, क्लोरोफिल है, इसी वजह से वो लोग क्या कर सकते हैं, फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं। सेम टू सेम ये जो फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया है इसमें भी एक क्लोरोफिल है जिसको कहा जाता है बैक्टीरियोक्लोरोफिल। और दो और पिगमेंट है, एक है बैक्टीरियोपर्प्यूरिन और दूसरा है बैक्टीरियोविरिडिन। इसी वजह से ये लोग क्या कर सकते हैं, फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं। लेकिन ये फोटोसिंथेसिस, बैक्टीरियल फोटोसिंथेसिस प्लांट के फोटोसिंथेसिस से थोड़ा अलग होता है। ये क्या अलग होता है ये हम लोग एंड में डिस्कस करेंगे, don't worry about it, right. तो फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ, तो फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ की अगर बात हो रही है तो हम लोग क्या बोलेंगे, they are capable of, they are capable, they are capable of entrapping, they are capable of entrapping solar, they are capable of entrapping solar energy and utilize it, and utilize it, and utilize it for the, for the oxidation, and utilize it for the oxidation of, for the oxidation नहीं, utilize it for the synthesis of, for the, for the synthesis, synthesis of complex food, for the synthesis of what? Complex food, right? तो ये क्या कर सकते हैं, ये सोलर एनर्जी को है, सोलर एनर्जी को जो है वो अपने अंदर एंट्रैप कर सकते हैं, ट्रैप कर सकते हैं और उसी सोलर एनर्जी को यूटिलाइज कर सकते हैं किसके लिए, as a energy source use करते हैं क्या, synthesis of complex food. Complex food को सिंथेसिस करने के लिए सोलर एनर्जी को एज अ एनर्जी सोर्स वो यूटिलाइज करते हैं for the synthesis of complex food. Due to, due to what? Complex food due to, due to the presence of, due to the presence of pigments like, due to the presence of pigments like bacterio chlorophyll, इसी को आप बैक्टीरियो परप्यूरिन भी कह सकते हैं। हालांकि बैक्टीरियो परप्यूरिन बैक्टीरियो क्लोरोफिल का एक पार्ट है, ऐसा नहीं कि बैक्टीरियो क्लोरोफिल और बैक्टीरियो परप्यूरिन दोनों सेम है, नहीं, bacteriopurpurin is just a part of bacteriochlorophyll, लेकिन कभी-कभी बैक्टीरियो क्लोरोफिल को ही बैक्टीरियो परप्यूरिन भी कहा जा सकता है। सो दोनों ऑलमोस्ट सेम है, ये याद रखिएगा, क्योंकि बैक्टीरियो परप्यूरिन बैक्टीरियो क्लोरोफिल का बस एक पार्ट है, राइट। तो इसको हम लोग बैक्टीरियो परप्यूरिन भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? Bacteriopurpurin. Due to the presence of pigments like bacteriochlorophyll and bacterio and bacterioviridin, bacterioviridin, right. तो क्या होता है, वो क्या कर सकते हैं, they are capable of entrapping solar energy, मतलब they are capable of entrapping, वो एंट्रैप कर सकते हैं किसको, सोलर एनर्जी को, और उसी को यूटिलाइज करते हैं किसके वजह से, कॉम्प्लेक्स फूड को सिंथेसाइज करने के लिए।
और ये ऐसा क्यों कर पाते हैं? Because they have a pigments. What kind of pigments? They have bacteriochlorophyll, जिसे को हम बोल सकते हैं bacteriopurpurin, and they have bacterioviridin, right. ये बैक्टीरियोक्लोरोफिल, बैक्टीरियोपर्प्यूरिन एंड बैक्टीरियोविरिडिन को बहुत अच्छे से याद रखिएगा, बिकॉज यहीं से क्वेश्चन बनते हैं, right. So this is all about photosynthetic autotroph. अब हमने क्या देखा? अब हमने देखा कि फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ को भी हम लोग क्या कर सकते हैं, दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। तो उसको हम लोग क्या करेंगे, फ्लो चार्ट के थ्रू पढ़ने की कोशिश करेंगे, राइट। इसी के अंडर होगा, हाँ, इसी के अंडर आप लोग हेडिंग करेंगे। तो हेडिंग क्या डालेंगे, हेडिंग डालेंगे हम लोग फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ, फोटोसिंथेटिक क्या ऑटोट्रॉफ। इसको हमने क्या डिवाइड किया पहले, सल्फर में और किसमें, और हमने डिवाइड किया नॉन सल्फर में, किसमें, नॉन सल्फर में, सल्फर और नॉन सल्फर में। सल्फर, सल्फर को भी डिवाइड किया किसमें, दो और कैटेगरी में, किस किस में, एक है पर्पल सल्फर, पर्पल सल्फर और दूसरा क्या है, ग्रीन सल्फर, ग्रीन सल्फर, राइट। अब पर्पल सल्फर के अंडर ही हम लोग क्या करेंगे, यहीं पे इसको लिख देंगे, राइट। सो सबसे पहला पॉइंट क्या आ जाएगा पर्पल सल्फर में, इसका जो मेजर पिगमेंट है वो कौन है, मेजर पिगमेंट पर्पल है, तो ऑब्वियसली क्या होगा, बैक्टीरियो परप्यूरिन होगा, राइट। तो मेजर पिगमेंट क्या होगा, मेजर पिगमेंट, इसका जो मेजर पिगमेंट होगा वो क्या होगा, मेजर जो पिगमेंट होगा वो होगा क्या, बैक्टीरियो परप्यूरिन। क्या होगा, बैक्टीरियो, बैक्टीरियो परप्यूरिन, राइट। और दूसरा क्या हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा they use inorganic sulphur compounds. Yes, they use, they use inorganic, inorganic sulphur compounds, sulphur, sulphur bacteria है तो ऑब्वियसली सल्फर को यूज करेंगे। They use inorganic sulphur compounds, compounds as electron and H plus ion donor, right. तो क्या करते हैं वो सल्फर को, इनऑर्गेनिक सल्फर को यूज करते हैं किसके लिए, as a electron donor and as a H plus ion donor, right. तो ये दो पॉइंट आ जाएगा पर्पल सल्फर, सल्फर बैक्टीरिया के अंदर, राइट। इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, इसका एग्जाम्पल देखें तो इसका एग्जाम्पल क्या होगा, इसका एग्जाम्पल होगा आपका क्रोमैटियम। क्या हो जाएगा, क्रोमैटियम। एक काम कीजिएगा, जो भी मैं साइंटिफिक नाम लिखता हूँ ना बोर्ड पे, एक बार उसको इंटरनेट से चेक कर लीजिएगा, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, मोस्ट ऑफ द टाइम में, मेजोरिटी ऑफ द टाइम में सही लिखता हूँ, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि कुछ छूट जाता है। जैसे मैंने देखा कि लास्ट वीडियो में मैंने क्लोरोबियम का स्पेलिंग लिखा सी एच ओ, उसका स्पेलिंग होगा C H L O, right. तो इसी वजह से मैं कह रहा हूँ कि एक बार उसको चेक कर लीजिएगा, राइट, इंटरनेट से चेक कर लीजिएगा। तो इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, क्रोमाटियम हो जाएगा और थियोस्पाइरिलम हो जाएगा, T H I O S P I R I, Thiospirillum, S P I R I L L U M, Thiospirillum, Chromatium and Thiospirillum. This is all about the purple sulphur bacteria, right. अगर हम बात करते हैं ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया की, तो ऑब्वियसली सोचो ग्रीन है तो ऑब्वियसली इसमें क्या होगा, मेजर पिगमेंट क्या होगा इसमें, तो इसमें मेजर पिगमेंट होगा आपका क्या, मेजर पिगमेंट क्या हो जाएगा इसमें, मेजर पिगमेंट हो जाएगा बैक्टीरियोविरिडिन। क्या हो जाएगा, बैक्टीरियो, बैक्टीरियोविरिडिन, राइट। क्या हो जाएगा इसका मेजर पिगमेंट बैक्टीरियोविरिडिन। एंड ये क्या यूज करते हैं, they use, they use H two S, they use H two S as electron and H plus ion donor. So क्या होगा इनका मेजर पिगमेंट क्या होगा, इसका मेजर पिगमेंट होगा बैक्टीरियोविरिडिन। एंड ये किसको यूज करेगा, ये एच टू एस को यूज करता है, किसके लिए, इलेक्ट्रॉन के लिए, and as a electron and H plus ion donor, right. इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, इसका एग्जाम्पल हो जाएगा आपका क्या, क्लोरोबियम। क्या हो जाएगा, Chlorobium, right, Chlorobium. So this is all about purple sulphur bacteria and green sulphur bacteria. अब हम लोग देखेंगे non sulphur bacteria. Non sulphur bacteria को हम लोग दो कैटेगरी में डिवाइड किए थे। क्या क्या डिवाइड किया था याद करो। एक हमने डिवाइड किया था क्या, एक हमने डिवाइड किया था purple non sulphur bacteria, right. क्या डिवाइड किया था हमने, पर्पल, क्या डिवाइड किया था हमने, हमने डिवाइड किया था purple non sulphur bacteria, purple non sulphur, और क्या था, ग्रीन, ग्रीन नॉन सल्फर। एक है पर्पल नॉन सल्फर और दूसरा है ग्रीन नॉन सल्फर। अगर हम बात करते हैं पर्पल नॉन सल्फर की, तो ये नॉन सल्फर है लेकिन पर्पल तो है, तो सेम हो जाएगा। मेजर पिगमेंट इसमें क्या होगा, मेजर पिगमेंट इसमें भी क्या हो जाएगा, मेजर पिगमेंट इसमें भी क्या हो जाएगा, इसमें भी आपका हो जाएगा जो मेजर पिगमेंट है क्या हो जाएगा, bacterio, bacterio purpurin, purpurin, right. और ये किसको यूज करते हैं, they use, they use non sulphur, obviously non sulphur को यूज करेंगे because they are non sulphur bacteria, they use non sulphur, they use non sulphur organic aliphatic, sorry, they use non sulphur aliphatic, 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 they use non sulphur aliphatic organic compound, organic compound, right. किसके लिए, as, as what, as electron and H plus ion donor, right. तो ये क्या यूज करते हैं, they use non sulphur aliphatic organic compound, non sulphur aliphatic organic compound as electron and H plus ion donor, right. इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, इसका एग्जाम्पल होगा आपका क्या, रोडोस्पाइरिलम। क्या हो जाएगा, रोडो आर H O D O spirillum, S P I R I L L U M, Rhodospirillum हो जाएगा। और एक क्या हो जाएगा, और हो जाएगा आपका रोडोस्यूडोमोनस। क्या हो जाएगा, rhodo, R H O D O P S E U pseudo D O M O N A S, क्या हो जाएगा, रोडोस्यूडोमोनस। एक हो जाएगा आपका रोडोस्पाइरिलम और दूसरा हो जाएगा रोडोस्यूडोमोनस, राइट। यहाँ से अगर क्वेश्चन होता है ना, तो यहाँ से यही क्वेश्चन पूछता है कि मेजर पिगमेंट के बारे में पूछता है, या किसको एज अ इलेक्ट्रॉन या हाइड्रोजन डोनर वो यूज करते हैं उसके बारे में पूछता है, या फिर यहाँ से क्वेश्चन आता है एग्जाम्पल्स कि इसमें से which of the following are purple sulphur bacteria, which of the following is और are purple non sulphur bacteria, right. यहाँ से ही क्वेश्चन पूछेगा, तो इसको अच्छे से आप लोग नोट डाउन कीजिएगा और याद रखिएगा, राइट। अगर हम बात करते हैं green sulphur, green non sulphur bacteria की, तो सेम हो जाए, उसमें भी सेम होगा। क्या सेम होगा, उसमें भी सेम होगा। मेजर पिगमेंट क्या हो जाएगा, मेजर पिगमेंट होगा क्या, बैक्टीरियोविरिडिन, बैक्टीरियोविरिडिन, बैक्टीरियोविरिडिन। और दूसरा क्या होगा, दूसरा ये भी क्या यूज करेंगे, ये भी किसको यूज करते हैं, they also use the same non sulphur aliphatic organic compound. ये भी क्या यूज करते हैं, नॉन सल्फर, ये भी non sulphur aliphatic organic compound को यूज करते हैं for what, for as organic compounds, as what, as electron and what, H plus ion donor, right. इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, इसका एग्जाम्पल हो जाएगा क्लोरोनिमा। क्या हो जाएगा, Chloronema, C H L O R O C H C H L O, Chloronema, N E M A, C H L O R O N E M A, Chloronema and Chloroflexus, C H L O R O, Chloroflexus, F L E X U S, Chloroflexus, right. So this is all about the purple sulfur bacteria and green sulfur bacteria and purple non-sulfur bacteria and green non-sulfur bacteria. ये सारी चीज़ें आपके NCERT में नहीं है, तो प्लीज़ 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 यहाँ से एम्स में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो प्लीज़ इसको बड़े ध्यान से हर एक चीज़ को, उसके जो पिगमेंट्स है उसको, वो क्या यूज़ करता है as a electron and H plus ion donor, और उसका एग्जाम्पल बड़े अच्छे से इसको याद रखिएगा, right. So this is all about photosynthetic autotroph.
अब क्या देखा था, अब हमने देखा था कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ, और क्या देखा था हमने, और हमने देखा था कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ। तो हेडिंग क्या डालेंगे हम लोग, हेडिंग डाल देंगे कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ। क्या हेडिंग डालेंगे हम लोग, हम लोग हेडिंग डालेंगे कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ। तो हेडिंग डाल दीजिए। ये शायद वन ए के अंडर था या वन बी के अंडर आएगा, right, one A and one B या कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ, राइट। तो क्या हो जाएगा, कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ, कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ। अब कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ की किसे कहते हैं, इसके पास ये लोग क्या कर सकते हैं, ये लोग सोलर जो लाइट है, सोलर लाइट से एज ए एनर्जी सोर्स ये लोग यूज नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते, बिकॉज इनमें वो चीज़ नहीं है। क्या नहीं है, पिगमेंट्स नहीं है। क्या, बैक्टीरियोक्लोरोफिल और बैक्टीरियोपर्प्यूरिन एंड बैक्टीरियोविरिडिन जो पिगमेंट्स है वो इनमें प्रेजेंट नहीं होता है। तो ये लोग क्या करते हैं, ये लोग ये करते हैं, they obtain, they obtain energy, they obtain energy for, they obtain energy for their, they obtain energy for their nutrition, they obtain energy for their nutrition by the oxidation, by the oxidation of, by the oxidation of some, by the oxidation of some inorganic, inorganic compounds, by the oxidation of some inorganic compounds. तो ये क्या करते हैं, इनऑर्गेनिक कंपाउंड को ऑक्सीडाइज करते हैं और उसी ऑक्सीडेशन से जो एनर्जी मिलता है उसको वो लोग यूज करते हैं। They obtain energy for their nutrition by, मतलब न्यूट्रिशन मतलब their synthesis of food basically, right. For their nutrition की जगह आप ये भी लिख सकते हैं for their synthesis of food by the oxidation of some inorganic compounds such as, क्या क्या हो जाएगा, सच एज अमोनिया हो सकता है, राइट, और क्या हो सकता है, नाइट्रेट हो सकता है, और क्या हो सकता है, नाइट्राइट्स हो सकता है, नाइट्राइट्स, नाइट्रेट्स हो सकता है, नाइट्राइट्स हो सकता है, ये सारी चीज़ें हो सकती है एक्सेट्रा, राइट। तो ये क्या करते हैं, ये लोग सोलर एनर्जी को यूज नहीं कर सकते, they do not use, they do not use sunlight, they do not use sunlight as what, as energy source. तो ये लोग क्या कर सकते हैं, ये लोग सनलाइट को as a energy source use नहीं कर सकते, सनलाइट को एज ए एनर्जी सोर्स ये यूज नहीं कर सकते, राइट। तो ये क्या करते हैं, ये बेसिकली आपके जो है ऑक्सीडेशन करते हैं, oxidation of some inorganic compounds like what, some ammonia, nitrates, nitrites, right. इसको ऑक्सीडेशन करते हैं और ऑक्सीडेशन की वजह से जो एनर्जी मिलता है उसी एनर्जी को क्या करते हैं, अपने न्यूट्रिशन के लिए या सिंथेसिस ऑफ फूड के लिए यूज करते हैं, राइट। इसका एग्जाम्पल क्या क्या हो जाएगा, इसका एग्जाम्पल जो हो जाएगा वो होगा क्या, नाइट्रोसोमोनस, नाइट्रोसोमोनस, राइट। इसका एग्जाम्पल हो जाएगा नाइट्रोकोकस, नाइट्रोसोमोनस, नाइट्रोकोकस, नाइट्रोबैक्टर, नाइट्रोबैक्टर। ये सारे के सारे क्या हो जाएंगे, ये सारे के सारे आपके हो जाएंगे केमोसिंथेटिक। और यहाँ तक अब हम लोग कहाँ जाएंगे, अब हम लोग जाएंगे पॉइंट टू में, राइट। इसमें पॉइंट टू में, पॉइंट टू में हमने क्या पढ़ा था, हेटेरोट्रॉफिक। पॉइंट टू में हमने क्या पढ़ा था, पॉइंट टू में हमने पढ़ा था हेटेरोट्रॉफिक। हेडिंग डाल दीजिए, पॉइंट टू क्या हो जाएगा, हेटेरोट्रॉफिक, हेटेरोट्रॉफिक, राइट। तो हेटेरोट्रॉफिक क्या है, majority of the bacteria, majority of the bacteria are heterotroph, right. क्या हो जाएगा, majority of them are what, heterotrophs, heterotrophs, right. And दूसरा पॉइंट क्या हो जाएगा, they are incapable of, they are incapable of synthesizing, synthesizing their They are incapable of synthesizing their own food. मतलब ये खुद का खाना क्या कर सकते हैं, नहीं बना सकते। They are incapable of synthesizing their own food. अब हेटेरोट्रॉफिक के अंदर फर्स्ट हमने क्या पढ़ा था, फर्स्ट हमने क्या देखा, टू पॉइंट ए में क्या देखा था हमने, टू पॉइंट ए में हमने देखा था क्या, बोलो, सैप्रोफाइटिक, राइट। क्या देखा था हमने, सैप्रोफाइटिक, राइट। तो सैप्रोफाइटिक कौन है, they obtain nourishment from, they obtain nourishment from where, they obtain nourishment from where, from organic remains, organic remains, right, such as, कैसे कैसे, such as dead animal, right, decaying vegetables, right, decaying vegetables, right, fallen leaves, right, fallen leaves, etc. तो ये लोग क्या कर सकते हैं, कोई डेड ऑर्गेनिक मैटर से या किसी सड़े हुए, सड़ा हुआ चीज से क्या करते हैं ये लोग अपना जो न्यूट्रिशन है वो लेते हैं। टू पॉइंट बी में क्या हो जाएगा, टू पॉइंट बी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से याद रखिएगा। टू पॉइंट बी में आपका आ जाएगा क्या, सिम्बायोटिक। क्या आ जाएगा, सिम्बायोटिक, सिम्बायोटिक। तो सिम्बायोटिक में एक एग्जाम्पल के थ्रू, सिम्बायोटिक का मतलब क्या है, सिम्बायोटिक का मतलब होता है जो खुद से वो काम नहीं कर सकता, उसको एक एसोसिएट की जरूरत है। फॉर एग्जाम्पल मैं बात करूं राइजोबियम, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं, for example rhizobium, rhizobium shows, rhizobium shows symbiotic, sim, rhizobium shows symbiotic association, symbiotic association with, symbiotic association with the roots of, with the roots of leguminous, with the roots of leguminous plants, and thus, and thus are capable of, and thus are capable, and thus are capable of fixing, And thus are capable of fixing atmospheric, atmospheric nitrogen, atmospheric nitrogen, atmospheric nitrogen as ammonia. तो वो क्या करते हैं, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को सिम्बायोटिक एसोसिएशन किसके साथ दिखाते हैं, राइजोबियम किसके साथ सिम्बायोटिक एसोसिएशन दिखाता है, राइजोबियम आपका सिम्बायोटिक एसोसिएशन दिखाता है the roots of leguminous plants and thus they are capable of fixing atmospheric nitrogen as ammonia. लेकिन ये कहाँ फिक्स करते हैं, in the nodule, not in free form, right. कहाँ पे फिक्स करते हैं, in the but in the nodule, not in free state, not in free state. देखो लास्ट वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि free living nitrogen fixing bacteria और सिम्बायोटिक नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया, तो वो लोग क्या करते हैं, वो लोग कहाँ फिक्स करेंगे नाइट्रोजन को, नाइट्रोजन को एज ए अमोनिया फिक्स करेंगे, लेकिन कहाँ, नोड्यूल में, in the nodule, not in free state. लोग फ्रीली नाइट्रोजन को फ्री स्टेट में क्या करेंगे, नहीं करेंगे, फिक्स नहीं करेंगे वो लोग नोड्यूल में। नोड्यूल मतलब ऐसे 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 एक स्ट्रक्चर होता है रूट में, ऐसा ऐसा एक स्ट्रक्चर होता है, ऐसा ये जैसे दिख रहा है ना, ऐसे ऐसे गोल गोल, इसको हम लोग क्या नॉट बोलते हैं। नॉट मतलब क्या, अगर धागे को ऐसे ऐसे बांधते जाएँगे हम लोग तो क्या होगा, नॉट जैसा फॉर्म हो जाएगा। तो वैसे ही सेम टू सेम यहाँ पे ऐसे नॉट जैसा रूट में फॉर्म होता है, और इसी नॉड्स में क्या होता है, इसी नोड्यूल्स में, इसी को बोलते हैं क्या, इसी को बोलते हैं नोड्यूल्स। और इसी नोड्यूल्स में क्या होता है, नाइट्रोजन फिक्स होकर फिक्स हो जाता है एज अ अमोनिया, राइट। इसका एग्जाम्पल ऑलरेडी हम लोग पढ़ चुके थे, राइट। क्या पढ़ा था हमने, सिम्बायोटिक, याद करो, राइजोबियम पढ़ा था, जैंथोमोनास पढ़ा था, राइट, ये सब फ्रैंकिया पढ़ा था। और फ्री लिविंग में हम लोग क्या पढ़ा था, फ्री लिविंग में हम लोगों ने पढ़ा था एजोटोबैक्टर पढ़ा था, क्लोस्ट्रीडियम पढ़ा था, बेजेइरेंकिया पढ़ा था, क्लेप्से-, क्लेप्सियल्ला पढ़ा था, राइट, राइट। तो यहाँ तक है। और थर्ड है, थर्ड क्या हो जाएगा, टू पॉइंट सी हो जाएगा पैरासिटिक। पैरासिटिक मतलब जो कहाँ से लेते हैं, जो अपना न्यूट्रिशन कहाँ से लेते हैं, जो अपना न्यूट्रिशन लेते हैं कहाँ से, लिविंग ऑर्गेनिज्म से, राइट। कहाँ से लेते हैं, लिविंग ऑर्गेनिज्म से लेते हैं, राइट। थर्ड क्या हो जाएगा, टू पॉइंट सी क्या हो जाएगा, टू पॉइंट सी आपका हो जाएगा क्या, पैरासिटिक।
पैरासिटिक। अब पैरासिटिक मतलब ही हम लोग समझ लेते हैं कि कुछ ना कुछ तो, अ, मतलब, मतलब पैथोजन हमारे लिए क्रॉस करेगा, लेकिन पैरासिटिक में भी पैथोजेनिक भी हो सकता है और नॉन पैथोजेनिक भी हो सकता है, राइट। ऐसा नहीं कि हमेशा पैरासिटिक मतलब कुछ ना कुछ हमारे लिए वो मतलब कुछ मतलब बुरा ही करेगा। No, this is not always pathogenic. ये पैथोजेनिक भी हो सकता है और नॉन पैथोजेनिक भी हो सकता है। Always remember that thing. Parasitic जैसे हम सोचते हैं हम लोग अरे बाप रे ये तो कुछ ना कुछ गड़बड़ करेगा, नहीं, ऐसा नहीं होता है। वो पैथोजेनिक अगर है तो गड़बड़ करेगा, अगर वो पैथोजेनिक नहीं है, नॉन पैथोजेनिक है तो कोई गड़बड़ नहीं करेगा, सिंपल। और इसका एग्जाम्पल ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, right, cholera, right, typhoid, salmonella typhi, और क्या पढ़ा था हमने, साइट्रस कैंकर, सब पढ़ चुके हैं। So they obtain energy, they obtain, they obtain, they obtain some organic compounds, organic, they obtain some organic compounds and nourishment. They obtain some organic compound and nourishment for their growth, for their growth, for their growth. They obtain some organic compounds, right? They obtain some organic compounds and nourishment for their growth from, from where? From living organism, living organism, either plant, either plant or animals, either plants or animals, called host, called host. तो उस प्लांट को या एनिमल को क्या कहा जाएगा जिससे वो न्यूट्रिशन ले रहा है, उससे क्या कहा जाएगा, उसे कहा जाएगा होस्ट, ठीक, उसको होस्ट कहा जाएगा। They obtain some organic compounds and nourishment for their growth from living organism, from living organism. वो प्लांट भी हो सकता है, एनिमल भी हो सकता है, पैथोजेनिक भी हो सकता है और नॉन पैथोजेनिक भी हो सकता है। तो पैरासिटिक के अंदर डिवाइड कर लीजिए, ये पैथोजेनिक भी हो सकता है और ये नॉन पैथोजेनिक भी हो सकता है, नॉन पैथोजेनिक भी हो सकता है, right. So this is all about the nutrition bacteria.
राइट। एक और चीज़ है, एक और चीज़ है, जैसे कि हमने पढ़ा कि फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया, मतलब जो बैक्टीरिया फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं। अब एक चीज़ देखो कि फोटोसिंथेसिस बैक्टीरिया भी कर रहा है और फोटोसिंथेसिस प्लांट्स भी कर रहा है, लेकिन बैक्टीरिया का जो फोटोसिंथेसिस है वो प्लांट से थोड़ा अलग होता है, प्लांट से बहुत ज़्यादा अलग होता है। उसी को थोड़ा सा हम लोग डिस्कस करेंगे, राइट। क्योंकि कभी-कभी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि, अ, अ, which of the following statement is और are correct with respect to bacterial photosynthesis, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। हालांकि ये है नहीं NCERT में आपके, लेकिन पूछा जा सकता है। अगर क्वेश्चन पूछा जाए ना जाए उससे क्या फर्क पड़ता है, लेकिन आपका कॉन्सेप्ट तो क्लियर होना चाहिए ना। आपको यही नहीं पता कि फोटोसिंथेसिस बैक्टीरिया में और प्लांट्स में क्या डिफरेंस है, और मतलब तो उस चीज़ का क्या ही फायदा, राइट, उस चीज़ का क्या ही फायदा। इसी वजह से मुझे लगता है कि ये चीज़ आपको जानना ज़रूरी है, राइट। तो हेडिंग डाल दीजिए बैक्टीरियल फोटोसिंथेसिस। हेडिंग क्या डालेंगे, बैक्टीरियल फोटोसिंथेसिस, बैक्टीरियल फोटोसिंथेसिस। क्या हेडिंग डाले हमने, बैक्टीरियल फोटोसिंथेसिस। Very good. अब बैक्टीरियल फोटोसिंथेसिस सबसे पहला पॉइंट क्या आ जाएगा कि कौन सा पिगमेंट यूज होता है, राइट। तो बैक्टीरियो क्लोरोफिल यूज होता है, मेन पिगमेंट, पिगमेंट क्या हो जाएगा, इसका पिगमेंट क्या होगा, इसका पिगमेंट होगा बैक्टीरियो क्लोरोफिल, बैक्टीरियो क्लोरोफिल। और प्लांट्स में क्या होता है, प्लांट्स में नॉर्मल क्लोरोफिल यूज होता है, क्लोरोफिल ए, उसमें भी particularly chlorophyll A and chlorophyll B, जिसको हम लोग फोटोसिंथेसिस प्लांट में पढ़ने वाले हैं। दूसरा क्या हो जाएगा, ये पिगमेंट कहाँ रहता है, तो अगर हम बात करते हैं प्लांट्स की, तो प्लांट में क्लोरोफिल कहाँ रहता है, राइट, क्लोरोफिल कहाँ रहता है, क्लोरोफिल रहता है क्लोरोप्लास्ट के ग्राना के अंदर, राइट। क्लोरोप्लास्ट क्या है, क्लोरोप्लास्ट एक मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनेली है, राइट। क्या है, एक मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनेली है क्लोरोप्लास्ट, जिसके अंदर क्या है, ग्राना है। ग्राना के अंदर क्या है, ग्राना के अंदर रहता है क्लोरोफिल। लेकिन ये तो प्रोकैरियोटिक है, तो इसमें तो क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होना पॉसिबल नहीं है, तो इसमें कहाँ रहेगा, राइट। तो यहाँ पे लोकेशन क्या हो जाएगा पिगमेंट का, लोकेशन क्या हो जाएगा, pigments found in, pigments found in the folds, in the folds of the plasma membrane, of the plasma membrane. Pigments found in the folds of the plasma membrane. अगर हम बात करते हैं अदर पिगमेंट की, तो अदर पिगमेंट क्या क्या हो सकता है? अदर पिगमेंट, अदर पिगमेंट्स क्या क्या हो सकता है? बैक्टीरियोविरिडिन हो सकता है, बैक्टीरियोविरिडिन हो सकता है, राइट। और फोर्थ पॉइंट क्या हो गया? अगर हम बात करते हैं प्लांट में फोटोसिंथेसिस की, ये सारी चीज़ें ना आपको अभी इसको लिख लीजिए, लेकिन ये सारी चीज़ें आपको क्लियर पता है कब होगा? जब आप प्लांट के फोटोसिंथेसिस पढ़ लेंगे तब, राइट, तब ये चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी। तो एक बार प्लांट का फोटोसिंथेसिस पढ़ने के बाद हम लोग क्या करेंगे, इसको एक बार रिवाइज कर लेंगे, तो ये क्या हो जाएगा, हमारा याद हो जाएगा। क्योंकि अभी बहुत सारे टर्म्स ऐसे आने वाले हैं जो अभी आपको शायद एक्सप्लेन करना पॉसिबल नहीं है और अभी आपको समझ में भी नहीं आएगा, राइट। तो फोर्थ पॉइंट क्या होगा, अगर हम प्लांट्स की बात करें तो प्लांट में क्या-क्या फोटोसिस्टम यूज होता है? दो फोटोसिस्टम यूज होता है, एक है पी एस वन और दूसरा है पी एस टू, लेकिन यहाँ पे सिर्फ एक ही फोटोसिस्टम यूज होता है, only one photosystem, only one photosystem, only one photosystem, and that is what, P eight seventy और क्या हो जाएगा पी नाइन सिक्सटी, राइट। दूसरा क्या हो जाएगा, non cyclic phosphorylation, non cyclic, ये सारी चीजें आपको, अ, प्लांट फोटोसिंथेसिस के बाद पता चलेगा। अभी लिख लीजिए, बाद में हम लोग इसको डिस्कस कर लेंगे। Non cyclic phosphorylation, phosphorylation. Six point क्या हो जाएगा, no splitting of water, no splitting, no splitting of water, मतलब वाटर टूटता नहीं है। अगर वाटर टूटेगा नहीं तो ऑक्सीजन इवॉल्व होगा नहीं होगा। The major difference, no splitting of water, no oxygen evolve, no oxygen evolve, evolve. तो इसी वजह से जो ये सबसे इंपॉर्टेंट एक पॉइंट है, इसी वजह से इसको क्या कहा जाता है, एनऑक्सीजेनिक, ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस, इसको इसी वजह से कहा जाता है। प्लांट में जो फोटोसिंथेसिस होता है उसको क्या कहा जाता है, उसे बोला जाता है ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस। और बैक्टीरिया में जो फोटोसिंथेसिस होता है उसको कहा जाता है एन ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस, बिकॉज इसमें ऑक्सीजन इवॉल्व नहीं होता। क्यों नहीं होता? बिकॉज यहाँ पे वाटर स्प्लिट नहीं करता है, राइट। पॉइंट नंबर एट क्या हो जाएगा? पॉइंट नंबर एट हो जाएगा आपका क्या? पॉइंट नंबर एट हो जाएगा आपका क्या कि water, water is not the source, water is not, water is not the electron donor, water is not the electron donor that act as a, act as a reducing power, that act as a reducing power to convert CO2 into CO2 into what? CO2 into glucose. So क्या होता है, water is not the electron donor. तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डोनर जो है वो वाटर नहीं है। That acts as a reducing power to convert, मतलब CO2 को अगर हमको ग्लूकोज में कन्वर्ट करना है तो हमको रिड्यूसिंग पावर की जरूरत है, राइट। वो कहाँ से मिलेगा? इलेक्ट्रॉन से मिलेगा। और यहाँ पे water is not the electron donor, तो यहाँ पे वाटर जो है वो इलेक्ट्रॉन डोनर नहीं है। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डोनर कौन है? तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डोनर कौन है? They use H two S as electron donor. So यहाँ पे नाइन, पॉइंट नंबर नाइन क्या हो जाएगा? They use H two S, क्या हो जाएगा? They use H two S और other organic compound, compound as electron donor. तो क्या करता है वो एच टू एस को यूज कर सकता है और अदर ऑर्गेनिक कंपाउंड को यूज कर सकता है एज इलेक्ट्रॉन डोनर, लेकिन पानी को वो यूज नहीं करता है एज अ इलेक्ट्रॉन डोनर। तो this are some important things. तो फर्स्ट पॉइंट क्या आ गया, इसका पिगमेंट क्या हो गया, बैक्टीरियोक्लोरोफिल हो गया। बैक्टीरियोक्लोरोफिल आपका कहाँ मिलता है? Folds in the plasma membrane में मिलता है, क्योंकि ये प्रोकैरियोटिक है और इसमें क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट नहीं होगा। अदर पिगमेंट्स की बात करें तो क्या हो सकता है, बैक्टीरियोविरिडिन हो गया। ओनली वन फोटोसिस्टम प्रेजेंट है, वो भी रिएक्शन सेंटर क्या है उसका, पी एट सेवेंटी या पी नाइन सिक्सटी। लेकिन हम लोग नॉर्मल की बात करें तो उसमें दो होते हैं, P S one and P S two, right.
यहाँ पे फॉस्फोराइलेशन कैसा होता है, नॉन साइक्लिक फॉस्फोराइलेशन, और स्प्लिटिंग ऑफ वाटर इसमें नहीं होता है। वाटर स्प्लिट नहीं करेगा तो इसमें ऑक्सीजन इन्वॉल्व नहीं होगा, अगर ऑक्सीजन इन्वॉल्व नहीं तो होगा तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, एन ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस बोलेंगे, राइट। और वाटर यहाँ पे एज अ इलेक्ट्रॉन डोनर काम नहीं करता है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डोनर एज अ काम कौन करता है, एच टू एस करता है या अदर ऑर्गेनिक कंपाउंड करता है। अगर हमको लिखना है, अगर हमको लिखना है आ, मैंने बैक्टीरियल फोटोसिंथेसिस को, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, C O two plus H two S is equal to sugar, sugar plus sulphur और अदर, अदर ऑक्सीडाइज्ड कंपाउंड प्लस क्या हो जाएगा, प्लस एच टू ओ प्लस क्या हो जाएगा, एनर्जी। और इसमें क्या आ जाएगा, यहाँ पे क्या क्या होगा, यहाँ पे सनलाइट होगा और क्या होगा, एंजाइम होगा, सनलाइट और एंजाइम होगा, राइट, सनलाइट होगा और एंजाइम होगा। तो अगर हम बैक्टीरियल फोटोसिंथेसिस को ऐसे लिखें तो ऐसा हम लोग लिख सकते हैं, C O two plus H two S, उसके साथ साथ क्या लगा हमको, सनलाइट की ज़रूरत पड़ी और एंजाइम की ज़रूरत पड़ी, उससे क्या बना, शुगर बना, और सल्फर भी बन सकता है और अदर ऑक्सीडाइज कंपाउंड भी बन सकता है, और उसके साथ साथ क्या बनेगा, वाटर बनेगा और एनर्जी बनेगा, राइट। इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, अलग से इसको हम लोग लिख सकते हैं। So this is bacterial photosynthesis का जो, this is all about the bacterial photosynthesis, right. तो आज का लेक्चर हम लोग यहाँ तक रखते हैं, राइट। तो जैसे कि हमने बोला था कि हम लोग एक बार मोनेरा को ख़त्म कर लेंगे, उसके बाद ही NCERT से मोनेरा को मार्क करेंगे, राइट। बिकॉज आज के वाला जो पार्ट है ये तो NCERT में है ही नहीं, कहीं पे भी नहीं है, राइट। थोड़ा बहुत दिया गया है लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं दिया गया, लेकिन यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन पूछ सकते हैं जब खाली मतलब यहाँ से कि what is the main difference between bacterial photosynthesis and, uh, uh, plant photosynthesis, या which of the following character is और आर, uh, अंडर बैक्टीरियल फोटोसिंथेसिस। तो ये सारे पॉइंट्स आपको याद होने चाहिए, राइट। तो आज का वीडियो हम लोग यहाँ तक रखते हैं, कल फिर मिलेंगे बोर्ड वर्क में। कल नहीं, आ, आज फ्राइडे हो गया ना, तो कल हमारा क्या होगा, सैटरडे संडे हमारी छुट्टी होगी, राइट। सैटरडे संडे हमारी छुट्टी रहेगी, तो हम लोग फिर मिलेंगे मंडे को, राइट। तो चलो फिर मंडे को मिलते हैं, तब तक के लिए अच्छे से पढ़ते रहिए और रिवीजन करते रहिए।
और थोड़ा बहुत एंटरटेन भी करिए, राइट। क्योंकि हर टाइम पढ़ेंगे तो दिमाग थोड़ा सा बंद हो जाएगा, राइट। तो थोड़ा बहुत खेल कूद या टीवी देखना ज़्यादा नहीं होना चाहिए, लेकिन थोड़ा बहुत चलता है, राइट। तो चलो फिर मिलते हैं मंडे को, तब तक के लिए बाय।